एक अप्रेल के बाद ये सब चीजे हो जाएंगी महेंगी जाने क्या क्या अर्थ विवस्ता को मजूद बनाने के लिए भारत सरकार बहुत से नय और पुरानी कदम उठाती ही रहती है नया वित्ति वर्ष एक अप्रेल से सुरू हो रहा है बज़त में प्रिस्तावित सभी त फसकितरा पताते हैं कौन सी से शस्ति होगी और कौन सी चीजे महेंगे ओ जाएंगे पहला कार मुवायल और कमर्सियल बाहनों बाहनों में बीमा अमय अन्य चीजे एक अप्रेल से महेंगे हो जाएंगे तमाघुवाली पानमसाली वागुछ पादन appears पर सुल्क 10% से बढ़कर 12% हो जाएगा जिसका अच्छा खासा असर इसका इस्तमाल करने वाले लोगों पर होगा LED बल्ब बनाने के लिए इस्तमाल में लाई जाने वाली सामगरी पर मूल सीमा सुल्क 6% पूरती सुल्क लगेगा इसका LED बल्ब महंगे होने पर असर हो सकता है चानी से बनने वाले उत्पाद वाचानी एक अपरेल से महंगी हो जाएगी फोन और एलेक्टरोनिक उत्पाद उनों पर एक अपरेल के बाद बड़ोत्री हो सकती है इसका सीधा कारण या है कि मोबाइल फोन बनाने में उपयोगी सामान लाए जाने पर सुल्क बड़ा दिये जाएगा और आप जान लेते हैं कि क्या क्या चीजे सस्ती होने वाली है जिन से लोगों को राहत मिल सकती है इस बार रेल बजट में रेल टिकेट करवाती वक्त लगने वाली सर्विस चार्ज कम कर दिये जाएंगे जिससे रेल टिकेट बुकिंग सस्ती हो जाएगी बजट में सरकाने लोगों को सस्ती मकान उबलब्द कराने के लिए होम लोन पर ब्याजदर पर जूत की घुसना की थी अगर आप इस बरस मकान बनाने की सोच रहे हैं तो 2017 में आपको बहुत फायदा मिलने वाला है लेदर के जूते लेदर की जरकेट या लेदर से बनने वाले उत्पादल से बनी सारी सामग्या सस्ती हो जाएंगे जिसके आपको अच्छा कासा फायदा मिलेगा बीबीपी निगूस सबसे आगे तो आज ही हमारे चैनल सस्क्राइब करें